अहग ब्यूटी वर्ल्ड में आपका स्वागत है। दोस्तों मैं फिर से एक नया विडियो लेकर आया हूँ। सफेब दान्त कौन नहीं चाहता है। लेकिन अगर आप रोजाना नियमों के मताबक ब्रश भी करते हैं तो भी पीला पंदूर नहीं होता है। अगर आप अपने दान्तों को कम कीमत में वापस अपनी पुरानी स्थिती में लाना चाहते हैं तो आप आज से ही इन पांच अचूप घरेलू उपचारों को आजमा सकते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए मैं सबसे पहले अधरक ले लूँगी। अर्ख में पोटेशियम, लुहा, मैगनीशियम, केलशियम, फॉसफोरस, सोडियम, जस्ता, मैंगनीज, विटामिन A, B6, E और C और एंटी बैक्टरियल एजेंट और एंटी इंफलिमेटरी एजेंट होते हैं जिससे हर उम्र के लोग अधरक खा सकते हैं। खासकर बच्चों के लिए अधरक शहर, पानी स्वस्थ, शरीर और तरोताजा दिमाग के लिए बहुत कारगर है। फिर मैं अधरक छीलूंगा। मैं अधरक के पेस्ट का पेस्ट बनाऊंगा। चिपकाया गया। मैं एक खाली कटोरी में नीमबू का रस दूंगा और फिर इसे फिल्टर की मदद से छान लीजिए। देखिए अधरक और नीमबू का रस मिक्स हो गया है। मैं एक बड़ा चम्मच नमक डालूंगा। मैं एक बड़ा चम्मच चार कोल पाउडर डालूंगा। यदि आप प्राकृतिक दान्तों को सफेद करने की तलाश में हैं तो सक्रिय चार कोल आपके लिए एक और प्रभावी प्राकृतिक तरीका हो सकता है। सक्रिय चार कोल औक्सीजन और केल्शियम क्लोराइड के साथ चार कोल को संसाधित करके बनाया जाता है और इसके अत्यधिक शोशक गुनों के कारण इसे प्रभावी दान्तों को सफेद करने वाला एजेंट माना जाता है है तो मैं टूटपेस जोड़ूंगा पीतल दिन में दो बार सुबह और रात करें आप देखेंगे कि सांसों की दूरगंध दूर हो जाएगी मसूरे मजबूत होंगे और दान्त मोतियों की तरह चमक उठेंगे तो दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें कमेंट करें और अपने चैनल को सब्सक्राइब करें